नमस्कार दोस्तों, मैं विकास विश्वकर्मा स्वागत करता हूं SSC MAKER पर। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। समस्याएं कहां से उत्पन्न होती हैं? समास से उत्पन्न होती हैं और उस समास के अंतर्गत एक होता है आपका द्विगु, जिसे देखते ही डर का भावना उत्पन्न होने लगता है हर एक के अंदर। भाई उससे छुटकारा दिलाऊंगा महज कुछ सेकंडों के अंदर, महज दो सेकंड के अंदर आप पकड़ सकते हैं, दो सेकंड के अंदर आप पकड़ सकते हैं कि समास में जो द्विगु समास है वो एक्चुअली में क्या है। अब बात किया जाए कि समास में द्विगु समास ही क्यों स्टार्ट किया। मेरे दोस्त, समास के छह भेद होते हैं। ये जो आपका समास होता है, ये आपका जो समास, ये आपका समास के छह भेद होते हैं। प्रथम अव्यय हो गया, दूसरा तत्पुरुष हो गया, तीसरे की बात आई कर्मधारय, और चौथा द्विगु है, पांचवा की आपको दिया हुआ द्वंद्व, और छठे का नंबर है बहुब्रीहि। और बहुब्रीहि पे आप सभी से डिस्कशन हो चुका है, ये द्वंद्व पर भी हो चुका है। आज नंबर है कहानी खत्म करने का द्विगु का, कि द्विगु को कैसे पहचाना जा सकता है। आइए दिखाते हैं कैसे दो सेकंड के अंदर आप पहचानेंगे। अगर आप परिभाषा पढ़ेंगे मेरे दोस्त, तो परिभाषा में सिर्फ यही दिया रहता है कि जिस समास का पहला पद संख्यावाचक आपको दिया हुआ है, संख्यावाचक दिया हुआ है, ये विशेषण हो तथा समस्त पद समूह को अर्थ देता है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं द्विगु। उसे आप बड़े प्रेम से कहते हैं द्विगु समास कहा जाता है, समास कहते हैं। अब आपको तो ये परिभाषा हो गया, लेकिन हम इसे कैसे पकड़ेंगे मात्र दो सेकंड के अंदर। देखिए, कभी भी ऐसे संख्यावाचक कोई भी आपका द्विगु की पहचान करनी है, द्विगु समास का पहचान करना है, आपको कुछ नहीं करना है। जो भी आपको शब्द दिया हुआ है सिर्फ उसमें यह ढूंढना कि कोई चीज संख्यावाची के फॉर्म में लिखा हुआ है क्या, मतलब कि कोई संख्या के फॉर्म में चीजें लिखी हुई हैं क्या। तो जैसे यहां पर अगर क्या क्या हो सकता है मेरे दोस्त, हमेशा वह चीजें संख्यावाची के फॉर्म में ही लिखी जाती हैं। संख्यावाची के ही फॉर्म में वह लिखी जाएंगी, क्या कहलाएगा? द्विगु समास कहलाएगा बस। और आपको एग्जाम्पल लिया जाए अगर यहां पर, जैसे कि एग्जाम्पल की बात किया गया है तो यहां पर क्या दिया है आपको, पहले ऑप्शन में चौराहा दिया हुआ है, चार राहों का समा रहा है तो हम कह सकते हैं ये चौराहा है। चौराहा में हमें चार मिला तो हम ये कहेंगे कि यह तो संख्या है, और संख्या है तो द्विगु को दर्शाएगा। त्रिवेणी दिया है, त्रिवेणी में हमें तीन मिला, तीन मिला तो हम कह सकते हैं यह क्या है, तीन संख्या है, तो द्विगु संख्यावाची हो गया, तो द्विगु समास कहलाएगा। शताब्दी लिखा है सौ शताब्दी, तो आप कहेंगे ये तो आपका संख्यावाची है, तो क्या कहलाएगा, हमेशा द्विगु कहलाएगा। साथ साथ नौ ग्रह दिया हुआ है, नौ ग्रह भाई नौ हमें यहां से मिल गया तो हम कह सकते हैं यह संख्या है, और संख्या जब चीजें मिल जाए तो आप उसे क्या कहेंगे, द्विगु समास कहेंगे।
और कुछ हो सकता है क्या? हाँ, दो राह हो सकता है, दो राहों का जो समाराह होता है दो राह हो सकता है। इंपॉर्टेंट कुछ आपका देखा जाए तो एक पंचवटी होता है, और पंचवटी में क्या आपको पांच नजर आया क्या? हाँ, पांच यहां पर आया, तो भाई पंच से पांच आपका क्या कहलाएगा? संख्या है, और संख्या दर्शाता है किसको? द्विगु समास को दर्शाता है। दो राह में दो मिला हमें, दो इस किसको दर्शाता है? तो यह आपका संख्या वाची है, तो हम कह सकते हैं कि यह क्या होगा? द्विगु समास के अंतर्गत आएगा। उम्मीद है कि द्विगु समास आज से कंफ्यूजन खत्म हो गया होगा। सिर्फ बातें इतना था कि हम लोग एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं कि क्या एक्चुअली में है। पूछा जाए कभी भी समास क्या है, तो भाई समास कुछ नहीं है, इसके बारे में बात किया गया कि कितने भेद होते हैं, तो इसके छह भेद होते हैं। यहाँ पर आपको दर्शाया गया है छह भेद, अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व और बहुव्रीहि। बहुव्रीहि द्वंद्व पर हम डिस्कशन कर चुके हैं आप लोगों से, आप पीछे वीडियो में जाके देख सकते हैं, पिछली वाली वीडियो में। द्विगु की बात रही तो द्विगु के लिए आपको मात्र दो सेकंड के अंदर पहचान सकते हैं। अगर द्विगु की पहचान की करना है आप सभी को तो इसमें सीधा सीधा लिखा रहेगा, जो भी शब्द रहेगा उसमें संख्यावाची लिखा रहेगा। अगर संख्यावाची है द्विगु कहलाएगा। आपको परिभाषा दिया है द्विगु समास किसे कहते हैं वो पता है, हमें एग्जाम्पल लिया चौराहा, त्रिवेणी, शताब्दी और आपका नवग्रह लिया, दोराहा और आपका पंचवटी ले सकते हैं। यहां तक कि इंपॉर्टेंट एक होता है सत सही, इसे भी कहेंगे सात मिला, हम कहेंगे सत सात मिला, संख्यावाची है, द्विगु कहलाएगा। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा। समास से, द्विगु समास से कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। संख्यावाची दिखा, लगाओ और आगे बढ़ो। एग्जाम में इतना टाइम नहीं है कि आप उसे सोचेंगे, समझेंगे और फिर उत्तर देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पूरे समास को ऐसे ही कर पिट करके खत्म कर दिया जाएगा, दिक्कत परेशानी वाली बातें नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वाले क्लास में। जय हिंद।